नमस्कार, मैं हूं लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज का विषय है, क्या करवा चौथ व्रत में शादी का जोड़ा पहनना जरूरी है या नहीं। देखिए दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि करवा चौथ व्रत आने वाला है। इस व्रत का महिलाएं एक साल से बेसब्री से इंतजार करती हैं। करवा चौथ व्रत सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए करती हैं। करवा चौथ व्रत को लेकर सभी महिलाएं नया सूट, नई साड़ी पहनकर व्रत पूजन करने के लिए इंतजार करती हैं। सवाल मन में उठता है, वहीं जिन महिलाओं का शादी के बाद पहला करवा चौथ व्रत होता है, उनके मन में भी आता है क्या हमें शादी का जोड़ा पहनना जरूरी है। देखिए दोस्तों, जिन जिन बहनों का शादी के बाद पहला करवा चौथ व्रत है, उनके पास उनका शादी का जोड़ा तो होगा ही। उन्हें पहला करवा चौथ व्रत शादी का जोड़ा पहनकर ही पूजा करना चाहिए। अगर आपने शादी के समय लहंगा वगैरह जो पहना है वो किराए पर लिया है तो आपके पास शादी की चुनरी तो ज़रूर होगी, उसे आप ज़रूर धारण करें और सोलह श्रृंगार करें और अपने व्रत पूजन करें और अपने करवा चौथ व्रत का पूजन करें। अगर आपके पास शादी का जोड़ा या फिर शादी की चुनरी भी नहीं है तो आप कोई भी नया सूट साड़ी पहनकर व्रत पूजन कर सकते हैं। अगर आप नया सूट साड़ी लेने का आपके पास बजट नहीं है तो आप एक दो बार पहनी साड़ी सूट भी पहनकर पूजा कर सकती हैं। बस इतना ध्यान रखें कि सूट या साड़ी धुला हुआ होना चाहिए। इस प्रकार आप अपने व्रत पूजन कर सकती हैं। नया सूट या साड़ी शादी का जोड़ा पहनना कोई ज़रूरी नहीं होता। अगर आपके पास शादी का जोड़ा है पहन सकते हैं। अगर आपके पास शादी का जोड़ा नहीं है तो आप एक दो बार पहनी हुई साड़ी पहनकर व्रत पूजा कर सकती हैं। शादी का जोड़ा पहनना या फिर नई साड़ी पहनना कोई ज़रूरी नहीं है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.